हेलो दोस्तों, AK Car Facts के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज आपके सामने है hyundai की नई नवेली तरोताज़ा Grand i10 Nios, और ये इसका फेस लिफ्टेड वेरिएंट है। क्योंकि आपने पहले देखा था तो गाड़ी कुछ और ही दिख रही थी और अब देखेंगे तो बहुत ही प्रीमियम लग रही है। ऐसा नहीं था कि पहले प्रीमियम नहीं दिखती थी, लेकिन अब प्रीमियमनेस में और भी ज़्यादा चार चांद लग गया है। और ये है इसका रेड कलर। और एक बार मैं आपको बता दूँ कि ये इसका एस्टे वेरियंट है, यानी टॉप एंड वेरियंट है। तो इसमें सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं, कोई भी कहीं भी आपको कोई कमी नहीं दिखेगी। और इसकी अगर हम प्राइस की बात करते हैं तो ये लगभग 7.93 एक्स शोरूम Bhopal में मिल जाती है। और स्पेशल thanks मैं कहना चाहता हूँ Surjeet Hyundai Kolar Road Bhopal, जिन्होंने हमें ये वीडियो शूट करने की परमिशन दी। तो अगर आप भी कोई न्यू कार परचेस करना चाहते हैं या टेस्ट ड्राइव लेना चाहते हैं तो पूरी कॉन्टैक्ट डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से आप कार बुक कर सकते हैं और टेस्ट ड्राइव के लिए कॉल कर सकते हैं। अब आप एक बार इस कार का पूरा फ्रंट व्यू देखिए, जो देखने में बहुत ही शानदार और प्रीमियम लग रहा है। इसमें आपको इस टाइप की प्रीमियम की मिल जाती है, जिससे आप कार को लॉक कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं और होल्ड करके बूट ओपन कर सकते हैं। और इसकी की देखने में भी बहुत प्रीमियम लगती है। तो ये सारी चीज़ें आपको दी जा रही हैं, क्योंकि ये टॉप एंड वेरिएंट है, तो टॉप एंड वेरिएंट में आपको रिमोट की दी जा रही है। सबसे पहले आप इस गाड़ी में चेंज देखेंगे तो आपको दिखेगा कि जो पहले डीआरएल आपको बम्पर में मिलता था ग्रिल के अंदर, वो अब यहाँ पे फॉग लैंप के साइड में दे दिया गया है। यानी अब आपको फॉग लैंप नहीं दिया जा रहा है, यही आपको फॉग लैंप और डीआरएल दोनों का काम करेगा। ये ट्राई एरो शेप में है, जो देखने में बहुत ही प्रीमियम लग रहा है और शानदार टाइप का लग रहा है। उसके बाद आपकी नज़र जाएगी यहाँ पे इसके हेडलैम्प यूनिट पे, तो यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर बेस लो और हाई बीम के लिए एक ही बल्ब आपको यूज होता है। उसके बाद आप यहाँ पे देखिए इसका पूरा फ्रंट का डिजाइन जो ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में दिया गया है, बहुत शानदार लगता है। और यहाँ पे ऊपर पे आप देखेंगे तो पहले क्रोम का आपको लोगो मिलता था hyundai का, अब यहाँ पे सिल्वर सार्टेन में दे दिया गया है। उसके जस्ट आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे पूरा ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में है और ये ग्रिल देखने में बहुत प्रीमियम लग रही है और अप टू मार्केट लग रही है। उसके बाद आप दोनों साइड में देखेंगे तो वही ट्राई एरो टाइप का आपको डीआरएल मिल जाता है और उसी के साइड में एक ब्लैक कलर का जो एसेट दिया गया है वो भी देखने में बहुत प्रीमियम लग रहा है। तो ओवरऑल अगर डिजाइन की बात करें तो कोई कमी नहीं करी गई है इस कार में और अपने सेगमेंट में ये सबसे शानदार दिखने वाली कार बन गई है। एक चीज़ आप नोटिस करेंगे कि इसका फ्रंट का जो डिजाइन है तो ऐसा लगता है कि सामने की तरफ थोड़ा सा झुका हुआ है, ढलान टाइप का लगता है इसका पोस्चर। तो ऐसा लगता है कि गाड़ी बिल्कुल चलने के लिए रेडी है, स्पोर्टी टाइप की फील आती है इसी वजह से। और उसके बाद आप इसका पूरा ऊपर का अगर डिज़ाइन देखेंगे यहाँ पे मिरर पे, तो यहाँ पे आपको वाइपर मिल जाता है और यहाँ पे वाइपर और वॉफर दोनों सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जा रही हैं और देखने में बहुत ही प्रीमियम लग रही है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये अपने सेगमेंट की सबसे प्रीमियम कार लगती है अब। और इसका डिज़ाइन देखने में फ्रंट का तो मैंने आपको सारी चीज़ें दिखा दी, बहुत शानदार टाइप की है। अब एक बार हम इसके टायर साइज की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको 15 इंच के टायर मिल जाते हैं एमआरएफ के और डायमंड कट का एलॉय व्हील मिल जाता है। और एक चीज़ आपने नोटिस करी होगी कि hyundai के सभी कार के जो एलॉय व्हील होते हैं वो बहुत शानदार दिखते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ओ आर बी एम में ये पूरा बॉडी कलर का ही दिया गया है, रेड कलर का ओ आर बी एम दिया गया है और नीचे ही आपको इंडिकेटर भी मिल जाता है। और उसके साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे एक मैट ब्लैक फिनिश टाइप का दिया गया है, तो थोड़ा सा अगर रेड कलर में कहीं कहीं पे अगर ब्लैक एसेट्स दिखते हैं तो बहुत टाइप मतलब प्रीमियम टाइप की कार लगने लगती है। और उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो पूरा क्रोम में दिया गया है ये डोर हैंडल और पीछे वाला भी डोर हैंडल आपको क्रोम में ही दिया जा रहा है। तो सिर्फ डोर में आपको क्रोम मिल रहा है, बाकी किसी भी जगह पे नहीं मिल रहा है। उसके बाद आप यहाँ पे विंडो एरिया देखेंगे तो आपको कहीं पे भी ब्लाइंड स्पॉट नज़र नहीं आएगा, बहुत अच्छा दिख रहा है। लेकिन मुझे लग रहा है कि अगर यहाँ पे विंडो के नीचे अगर सिल्वर का दिया गया होता है सिर्फ, तो देखने में लाइन वो जो सिल्वर कलर की होती है बहुत प्रीमियम लगती है क्रोम में। और उसके ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाता है और ये रूफ रेल मिल जाते हैं। और ये प्रैक्टिकल नहीं है, इसमें आप कोई सामान वगैरह आप बांध नहीं सकते, इस टाइप नहीं दी गई, यहाँ पे लिखा हुआ भी है। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे जी आई टेन की बैजिंग मिल जाती है। और पीछे के टायर में आप देखेंगे तो यहाँ पे डिस्क ब्रेक नहीं मिल रहा है, सिर्फ आपको आगे के टायर में डिस्क ब्रेक मिल रहा है, पीछे के टायर में नहीं मिल रहा है। अब आप एक बार पूरा इसका रियर व्यू का व्यू देखिए, जो देखने में बहुत ही प्रीमियम लग रहा है। सबसे बड़ी खास बात इसमें यही है कि आगे और पीछे जो व्यू दिया गया है वो बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। इसमें जो ये लाइट दी गई है पीछे की टेल लैंप, यहाँ पे भी आप देखेंगे तो tri arrow type, tri arrow shape दिया गया है, जो देखने में बहुत प्यारा लग रहा है। और ये जब ऑन होता है रात के टाइम में, और ये ऑलवेज ऑन टाइप का, थोड़ा सा डिफ्यूज टाइप का दिखता रहता है ये हमेशा, ऐसा लगता है कि ऑन ही है, जो देखने में प्रीमियम लगता है। ये रेड कलर है इसलिए थोड़ा सा कम उभर के दिख रहा है, अगर ये ब्लू वगैरह होता तो और भी ज़्यादा शानदार दिखता। और यहाँ पे आपको एस्टा की बैजिंग मिल जाती है और यही सिल्वर सार्टिन में। और ये देखिए लेफ्ट और राइट की जो टेल लैंप है वो दोनों कनेक्ट होते हुए दिख रहे हैं। यही खास बात है, आपने देखी होगी कि hyundai की वेन्यू में भी यही चीज़ मिल रही थी। और यहाँ पे आप देखेंगे तो Grand i10 की बैजिंग मिल रही है और दोनों तरफ की आप लाइट देखेंगे तो पूरी कनेक्टेड दिख रही है, लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी लाइट जलती है, सिर्फ आपको ये लेफ्ट और राइट के टेल लैंप में ही जलता है। और यहाँ पे आपको फ्यूल टैंक दिया जा रहा है जिसकी कैपेसिटी 37 लीटर की है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि इसका फ्रंट व्यू और रियर व्यू जब से मैंने देखा है तो मुझे ये कार भा गई है, मतलब आंखों को बहुत सुकून मिल रहा है ये कार देखने के बाद। और रेड कलर तो मेरा फेवरेट कलर है, मतलब आई ट्वेंटी में भी मुझे बहुत प्यारा लगता है। और ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पे हाई स्टॉप माउंटेन लैंप दिया गया है, यहाँ पे डिफॉगर की लाइन दी गई है और यहाँ पे वाइपर दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें आपको मिल रही है। मैं एक बार फिर से बताना चाहता हूँ कि ये टॉप एंड वेरिएंट है, आस्टा वेरिएंट, तो इसमें आपको सारी चीज़ें मिल रही हैं। और इसकी प्राइस लगभग 7.93 लाख के आसपास है एक्स शोरूम Bhopal. इस कार में आपको एक सौ सड़सठ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जो अच्छा खासा होता है, इतना पर्याप्त होता है क्योंकि इसमें आपको 15 इंच के व्हील मिल रहे हैं, उसी हिसाब से 167 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस अच्छा खासा माना जाता है। ये तो हो गया इस कार का पूरा बाहर का माहौल जो बहुत ही शानदार टाइप का दिखा। अब हम देखते हैं कि अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड की जा रही हैं। तो सबसे पहले हम ड्राइवर साइड का गेट ओपन करेंगे। यहाँ पे डोर सेंसर है तो यहाँ पे आप डोर को ओपन करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे डोर ट्रिम में देखेंगे तो कुछ ज़्यादा बदलाव नहीं दिख रहे हैं, मतलब कुछ भी बदलाव नहीं दिख रहे हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो वही लाइट एंड ग्रे टाइप का कॉम्बिनेशन आपको दिख रहा है। ऊपर यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक का ही यूज किया गया है और इसमें थोड़े थोड़े से टेक्सचर है तो देखने में अच्छा लग रहा है। प्रीमियमनेस इस गाड़ी में मतलब भर भर के दी गई है क्योंकि ये सेगमेंट में सबसे ज़्यादा प्रीमियम दिखने वाली कार बन गई है अब। और उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो ये थोड़े से जो टेक्सचर दिख रहे हैं छोटे-छोटे वो देखने में अच्छे लगते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो आरबीएम को एडजस्ट करने के बट स्विच दिए गए हैं और यहाँ पे पूरा पावर विंडो का बटन दिया गया है।
और यहाँ पे आप मतलब गेट को क्लोज कर सकते हैं पकड़ के। तो यहाँ पे सॉफ्ट टच आपको कुछ नहीं मिल रहा है, पूरा हार्ड टच आपको मिल रहा है। और यहाँ पे आपको स्पीकर स्पीकर दिया गया है और यहीं पे आपको बॉटल होल्डर दिया गया है। एक लीटर की बॉटल मेरे हिसाब से यहाँ पे बैठ जाएगी। तो डार्क एंड लाइट का कॉम्बिनेशन है, तो देखने में बहुत शानदार लग रहा है। अब हम देखते हैं कि अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपकी नज़र जाएगी इसकी सीट में। इसकी सीट में थोड़ा सा चेंज किया गया है। पहले ये थोड़ा सा डार्क रहता था, अब ये थोड़ी सी सीट इसकी लाइट हो गई है। लेकिन आप देखेंगे तो यहाँ पे फ्रंट वाली सीट में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिल रहे हैं। यहाँ पे नियोस की बैजिंग मिल रही है, लेकिन ये देखने में बहुत शानदार है। इनकी कुशनिंग बहुत जोरदार है। यहाँ पे आप साइड साइड में देखेंगे तो लेदर रैप है और अंदर आपकी कुशनिंग मिल रही है। मुझे नहीं लगता कि इसकी सीट से रिलेटेड किसी को कोई दिक्कत आएगी, क्योंकि इसमें अच्छा खासा आपको थाई सपोर्ट भी मिल रहा है और बकेट टाइप की सीट है। तो अगर आप एक बार बैठते हैं तो फिक्स टाइप के हो जाते हैं, जो अच्छा खासा आपको रिलैक्स महसूस कराती है। उसके बाद आप पूरा डैशबोर्ड का डिज़ाइन देखेंगे तो देखने में प्यारा लग रहा है। यहाँ पे कुछ आपको चेंजेस नहीं दिख रहे हैं, जो पुराना था उसी टाइप का आपको दिख रहा है। सिर्फ एक आपको चेंज दिखेगा, वो आपको स्टीयरिंग व्हील में दिखेगा। तो वो मैं सारी चीज़ें आपको बताता हूँ। अब मैं इधर पहले एसी नॉब से स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पे आपको प्रीमियम टाइप के एसी नॉब दिया जा रहा है, जो चारों तरफ आप देखेंगे तो पियानो ब्लैक फिनिश में है और उसके साइड में आपको सिल्वर कलर का मिल जाता है और उसके ऊपर आपको ब्लैक थी थ्री लेयर में मिल, मिल रही है, मतलब सारी चीज़ें तो अच्छी लग रही हैं। और यहाँ पे आपको ये जगमगाता हुआ सा पुश स्टार्ट स्टॉप को बटन मिल जाता है और यहाँ पे छोटे से कुछ मतलब बटन की प्लेसिंग वगैरह दी गई है और वहीं पे मतलब थ्री लेयर टाइप का कलर दिया गया है, तो अच्छा लग रहा है देखने में, मतलब पियानो ब्लैक फिनिश। और उसके बाद आप देखेंगे तो एक बार मैं अब गाड़ी के अंदर बैठ जाता हूँ और गेट को बंद कर लेता हूँ। अब आप देखेंगे तो सबसे पहले आपकी नज़र जाएगी इसके स्टीयरिंग व्हील में, जो देखने में बहुत प्रीमियम टाइप का लग रहा है, पूरा लेदर रैप टाइप का डिस का स्टीयरिंग दिया गया है और यहीं पे आपको सिल्वर सार्टेन में लोगो मिल जाता है। इसको पकड़ने के बाद थोड़ा सा कंफर्ट फील हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि कहीं मतलब ये ग्रिपिंग अच्छी बन रही है। और यहाँ पे आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम का पूरा कंट्रोल मिल जाता है। यहाँ पे आपको air bag, six standard air bags आपको मिल रहे हैं और यहाँ पे आपको पूरा क्रूज कंट्रोल मिल जा रहा है। तो ये मतलब मुझे लगता है कि सेगमेंट में सबसे ज़्यादा फीचर इस कार में अब भर दिए गए हैं, मतलब भर भर के फीचर दिए गए हैं, ऐसा कोई फीचर छूटने न पाए इस टाइप की चर्चा की गई होगी कि जो भी है i10 में आपको भर देना है। उसके बाद आप इसकी एमआईडी देखेंगे तो नीट एंड क्लीन टाइप की दिख रही है। मैंने कार को स्टार्ट नहीं किया है क्योंकि उसकी मुझे परमिशन नहीं थी, तो मैं बस बाहर से ही सारी चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ। और उसके बाद आप डैशबोर्ड में देखेंगे तो यहाँ पे पूरा हार्ड प्लास्टिक का ही यूज किया गया, सॉफ्ट टच का यूज आपको कहीं नहीं मिलता। लेकिन ये है कि अगर आप स्टीयरिंग पकड़ते हैं तो पूरा लेदर रैप स्टीयरिंग है, तो देखने में अच्छा लगता है। उसके बाद आप यहाँ पे इंफोटेनमेंट सिस्टम देखेंगे तो यहाँ पे सेवन इंच का आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल रहा है और ये पूरे लेफ्ट राइट में आपको पूरे मीडिया के कंट्रोल दिए जा रहे हैं, जैसे यहाँ पे seek, track, step, radio, media, ये सारी चीज़ें। और यहाँ पे आपको नॉब भी मिल रहे हैं। और उसके जस्ट नीचे देखेंगे तो यहाँ पे एसी का कंट्रोल दिया गया है और यहाँ पे हजार्ड बटन दिया गया है और यहाँ पे पूरा ऑटोमेटिक एसी है। तो आपको ये सारी चीज़ें प्रीमियमनेस मतलब टॉप एंड वेरिएंट है तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे होनी चाहिए थी। यहाँ पे आपको सी टाइप का चार्जर मिल जाता है और यूएसबी और ऑक्स भी मिल जाता है। और यहाँ पे आपको मतलब five speed manual gear box मिल जाता है और ये भी प्रीमियम टाइप का लग रहा है। और पीछे आप देखेंगे तो यहाँ पे हैंड ब्रेक मिल जाता है, लेकिन मुझे बस एक ही चीज़ की कमी लग रही है कि यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट दिया जाना चाहिए था। अगर आर्मरेस्ट होती है ना तो देखने में और मतलब गाड़ी को प्रैक्टिकल बना देती है कि अगर आप दूरी का सफ़र कर रहे हैं तो थोड़ा सा रिलैक्स फील होते हैं। उसके बाद आप ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे I R B M दिया गया है और ये भी आपको मैनुअल ही मिल जाता है। अब I R B M के बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो को ड्राइवर साइड आपको टिकट होल्डर दिया गया है, इसमें आपको मिरर भी मिल रहा है। ये बहुत अच्छी बात है कि मिरर दिया जा रहा है। उसके बाद आप ड्राइवर साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे भी शायद आपको मिरर दिया जा रहा होगा। ओह, यहाँ पे तो मिरर भी नहीं दिया जा रहा है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये सारी चीज़ें आपको दी जा रही हैं, मतलब ये सेगमेंट में मतलब सात आठ लाख रुपए की गाड़ी है तो उसी हिसाब से इसमें सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड की भी जा रही हैं। और ये तो बहुत शानदार टाइप का है, इसमें ग्लव बॉक्स में आपको कूल्ड ग्लव बॉक्स मिल रहा है और ये पूरा प्रैक्टिकल है, इसमें अच्छा खासा सामान भी आ जाता है। और ऊपर जो थोड़ी सी जगह है ये तो सबसे ज़्यादा यूज वाली है, यहाँ पे आप मोबाइल या कॉइन्स वगैरह रख सकते हैं। और उसके जस्ट ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पे एयर बैग भी दिया जा रहा है, थोड़ा सा टेक्सचर टाइप का है जो देखने में प्रीमियम लग रहा है। उसके बाद आप को ड्राइवर साइड का गेट देखेंगे तो यहाँ पे कुछ चेंज नहीं किया गया है, सिर्फ इंडिविजुअल पावर विंडो का बटन दिया गया है। और एक बार मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कुछ मिस न होने पाए। और यहाँ पे कप होल्डर दिया गया है और नीचे यहाँ पे आप देखेंगे तो ए बी सी पैडल दिया गए हैं और ये आपको साइड में डेड पैडल भी मिल जाता है, तो ये अच्छी बात है, प्रीमियम मतलब फील होती है इस चीज़ पे। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कोई भी चीज़ मिस ना हो पाए, लेकिन ये हाँ यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे वाइपर का और लाइट का कंट्रोल दिया गया है, दोनों साइड ये स्विच रहती हैं, तो एक तरफ आपको लाइट का कंट्रोल मिल जाता है और दूसरी साइड आपको वाइपर वगैरह का कंट्रोल मिल जाता है। और टच स्क्रीन वगैरह का तो मैंने बता ही दिया कि आठ इंच की आपको टच स्क्रीन मिल जाती है। अब मैं एक बार पूरा माहौल तो मुझे लगता है कि ड्राइवर साइड का हो गया। यहाँ पे आप देखेंगे तो इन्फो मतलब एम I D में आपको बता भी देता है कि आपका डोर ओपन है। ड्राइवर और को ड्राइवर साइड का पूरा माहौल सेट हो चुका है। अब हम देखते हैं कि हमें पीछे क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं। तो यहाँ पे भी आपको क्रोम में ही हैंडल दिए गए हैं। अब हम डोर ओपन करके देखते हैं तो यहाँ पे कुछ खास चेंज नहीं किया गया है। स्पीकर की प्लेसिंग और वही टेक्सचर के साथ ये सारी चीज़ें मिल रही हैं। और इसमें आपको चार स्पीकर मिल जाते हैं और इनकी साउंड भी अच्छी है, ऐसा नहीं है कि साउंड ख़राब है, शानदार टाइप की इसमें साउंड दी गई है। और मैंने इसको मतलब गाने वगैरह बजा के भी देखे हैं इसमें। और पीछे भी आप देखेंगे तो उसी टाइप का मतलब लाइट में, लेकिन एक चीज़ आप देखेंगे फ्रंट में आपको सीट में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिल रहे थे, लेकिन आपको पीछे दिए गए हैं। तो पैसेंजर का इसमें अच्छा खासा ध्यान दिया गया है कि पैसेंजर की कोई भी ज़्यादा थकावट महसूस नहीं होनी चाहिए, बस बैठ के आराम से रिलैक्स करते हुए सफ़र का मज़ा लें। और इसकी कुशनिंग वगैरह तो अच्छी है ही है, थोड़ा सा लाइट कलर में है तो देखने में प्रीमियम लगती है। अगर लाइट कलर मुझे मतलब पर्सनली लाइट कलर अच्छा लगता है और इसमें थाई सपोर्ट वगैरह भी अच्छा खासा मिल जा रहा है। उसके बाद मैंने आगे की सीट एडजस्ट करी है अपने हिसाब से और पीछे आप देखेंगे तो अच्छा खासा आपको लेग रूम भी मिल रहा है, मतलब स्पेस की भी आपको कोई कमी महसूस नहीं होगी। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे पीछे एसी भी दिया गया है जो अच्छा खासा कूल कर देता है। पाँच सात मिनट में आपका केबिन बहुत अच्छी तरह से पूरा कूल हो जाता है। उसके बाद आपको एसी बंद करने की ज़रूरत पड़ने लगेगी, तो अच्छा खासा कूल करता है, तो आपको गर्मी में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और यहाँ पे हैंडल दिया गया है और बीच में ही आपको बिल्कुल बीच में आपको यहाँ पे कैबिन लैंप दिया गया है जो अच्छी खासी रोशनी देता है। अब आप यहाँ से एक बार पूरा डैशबोर्ड का डिज़ाइन देखिए, बहुत ही प्रीमियम लग रहा है। मुझे तो सबसे ज़्यादा जो प्रीमियम लगता है इसके लगते हैं एसी नॉब, जो आपको लेफ्ट राइट में एसी मिलते हैं वो बहुत प्रीमियम लगते हैं। और स्टीयरिंग में यहाँ जो ये सिल्वर सार्टिन का नीचे टाई साइड में दिया गया है ये भी बहुत प्रीमियम लगता है। तो ओवरऑल इसकी डिज़ाइन मतलब फ्रंट की बात करें या रियर की बात करें बहुत ही प्रीमियम है। अब मुझे यकीन हो रहा है कि ये गाड़ी टॉप टेन सेलिंग कार की लिस्ट में अपना नाम ज़रूर बनाएगी, क्योंकि जिस टाइप का इसमें डिज़ाइन दिया गया है ये, क्योंकि आज के जो मतलब यंग जनरेशन वाले लोग हैं उनको डिज़ाइन बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती है। उसके बाद हम बूट स्पेस की बात करें तो एक बार हम बूट को ओपन करते हैं। उसके लिए अभी ओपन हो नहीं रहा था तो मैं की से उसके बूट बटन को होल्ड करके रखता हूँ। यहाँ से आप बूट बटन को होल्ड करके रखेंगे तो ये ओपन हो जाता है। उसके बाद आप यहाँ पे सेंसर लगा हुआ एक छोटी सी बटन लगी हुई है, इसको क्लिक करके आप यहाँ पे बूट को ओपन कर सकते हैं। तो ये मैंने बूट ओपन किया। इसमें आप देखेंगे तो अच्छा खासा आपको बूट स्पेस भी मिलता है और ऊपर आप देखेंगे तो वही बटन मिलती है और ये मैग्नेटिक टाइप का उसमें बंद करने का रहता है और वो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। अब आप इसका एक बार बूट देखिए, ये पूरा स्क्वायर शेप में दिया गया है और अच्छा खासा है। इसमें आपको 260 लीटर का बूट स्पेस मिलता है और यहाँ पे बूट लैंप भी दिया गया है और उसमें हुक भी दिया गया है। इसमें आप तीन किलो का वजन भी इसमें टांग सकते हैं। और इसमें मुझे लगता है कि दो बड़े बैग और एक छोटा बैग तो आसानी से बैठ जाएगा। और एक बार मैं देखता हूँ कि स्पेयर व्हील मुझे किस मतलब साइज़ का मिल रहा है। हाँ, यहाँ पे आपको चौदह इंच का स्पेयर व्हील मिल रहा है, जबकि आप ये टॉप एंड वेरिएंट में आप देखेंगे तो पंद्रह इंच का व्हील मिल रहा है। अधिकतर यही देखने को मिलता है कि जिस गाड़ी के बेस मॉडल में आपको एक इंच का छोटा व्हील मिलता है उसके टॉप एंड वेरिएंट में वही व्हील दे दिया जाता है। अब यहाँ पे एक बार आप पूरा डिज़ाइन देखिए, लेकिन इसमें ऐसा भी है कि अगर आप इसकी सीट को पूरा फोल्ड कर देंगे तो बूट स्पेस और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो ये बूट स्पेस की पूरी बात हो चुकी। मुझे लगता है कि अंदर का मतलब इंटीरियर एक्सटीरियर पूरा माहौल हमने सेट कर दिया है। अब हम इसमें देखते हैं कि हमें क्या मतलब हाइट और विड्थ क्या मिल रही है। तो इसमें ये अपने सेगमेंट की मतलब हैचबैक है ये, तो इसमें आपको अड़तीस सौ पंद्रह एम एम की लेंथ मिल जाती है। और अगर विड्थ की बात करें, आप देख भी सकते हैं इसमें सोलह सौ अस्सी एम एम की विड्थ मिल जाती है। और अगर हाइट की बात करें तो पंद्रह सौ बीस एम एम की मिल जाती है और इसमें चौबीस सौ पचास एम एम का व्हील बेस भी मिल जाता है। और इसमें चार लोग या पांच लोग तो आसानी से बैठ के इसमें ट्रेवल कर सकते हैं। अब अगर लास्ट में हम इसके इंजन की बात करें तो इसमें ग्यारह सौ संतानवे सीसी का five speed manual gear box मिल जाता है, जो इक्यावन बी एच पी की मैक्सिमम पावर और एक सौ तेरह एन एम का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है। और इस कार में आपको लगभग बीस के एम पी एल का माइलेज भी क्लेम किया जाता है। इस कार से रिलेटेड सारी चीज़ें मैंने बता दी हैं। अगर कोई भी चीज़ मिस हुई हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर hyundai की कोई न्यू कार परचेस करनी है तो Surjeet Hyundai Kolar road Bhopal आप जरूर विजिट करें। पूरा डिस्क्रिप्शन में आपको कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह और गूगल मैप एड्रेस वगैरह सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी।